बड़ी खबर, क्या आज सरकार कोई बड़ा फैसला ले सकती है? और वो इस वजह से क्योंकि शनि कल ही सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी और मौजूदा स्थिति पर विचार विमर्श लिया गया था सभी दलों के प्रतिनिधियों का। आज मुख्यमंत्री आवास पर गठबंधन के सहयोगियों की बैठक बुलाई गई है। महत्वपूर्ण बैठक सीएम आवास पर, जिसमें वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता दोनों मौजूद रहेंगे। संभावना जताई जा रही है कि कल के फीडबैक के बाद जो विभिन्न दलों के प्रतिनिधि सर्वदलीय बैठक में ऑनलाइन जुड़े थे, उनके फीडबैक के बाद मौजूदा स्थिति की समीक्षा करते हुए सरकार कोई बड़ा फैसला ले सकती है। कुछ विकल्प जो सामने हैं उनमें से नाइट कर्फ्यू, आंशिक लॉकडाउन या फिर पूर्ण बंदी, ये विकल्प सरकार के सामने मौजूद हैं। संक्रमण तेजी से पांव पसार रहा है। Ranchi में बीते 24 घंटे में 1400 से अधिक संक्रमित मिले हैं। मौत का आंकड़ा 30 पहुंच गया है बीते 24 घंटे में। और सूबे का कोई भी जिला इस संक्रमण के बढ़ते प्रभाव से अछूता नहीं है। हर जिले में हर दिन बड़ी संख्या में संक्रमित मिल रहे हैं। तो कोई बड़ा फैसला आज सरकार ले सकती है। मुख्यमंत्री hemant soren लगातार अधिकारियों के साथ स्थिति का आकलन कर रहे हैं। संक्रमण के चेन को तोड़ने की, संक्रमण को नियंत्रित करने की, मरीजों को बेहतर सुविधा मुहैया कराने की हर संभव कोशिश की जा रही है। बावजूद इसके स्वास्थ्य व्यवस्था पर तेजी से बढ़ते संक्रमण के कारण काफी दबाव है। लोग असमय काल के गाल में समा रहे हैं। ऐसे में सरकार के सामने कड़े फैसले लेने के अलावा कम ही विकल्प नजर आ रहा है। हमारे सहयोगी अंजनी मुख्यमंत्री आवास के पास मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि क्या और कब बैठक शुरू होगी और बैठक में चर्चा का क्या विषय है, कोई जानकारी मिल पा रही है अंजनी?
दीपक, बैठक का जो मुख्य मुद्दा होगा उसमें किस तरह से संक्रमण को रोका जाए और दूसरी महत्वपूर्ण बात होगी कि कैसे बेहतर ट्रीटमेंट लोगों को दिया जाए। तो इन मुद्दों को लेकर जो है मुख्यमंत्री आवास में अभी वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव पहुंचे हैं और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता सीएम आवास में अंदर हैं और सीएम से बातचीत भी हो रही है। और अभी जो अन्य जो लोग हैं वो अभी नहीं पहुंचे हैं। राजद के जो विधायक हैं, जो मंत्री हैं, वो यहाँ अभी नहीं आए हैं। लेकिन जिस तरह से खबरें आ रही कि थोड़ी देर के बाद तमाम लोग पहुंचेंगे और ये एक महत्वपूर्ण बैठक मानी जा रही है। जिस तरह से कल जो है सर्वदलीय बैठक में जो निष्कर्ष निकला है, जो बातचीत हुई है, उसके आधार पे आज बड़ा फैसला हो सकता है। या तो मिनी लॉकडाउन हो सकता है या फिर पूर्ण रूप से लॉकडाउन पे बातचीत हो सकती है। लेकिन अब देखना ये होगा कि मुख्यमंत्री तमाम लोगों से बातचीत के बाद क्या फैसला लेते हैं। लेकिन आज जो है फैसले का दिन है और कुछ भी फैसला जरूर आएगा, क्योंकि स्थिति अच्छी नहीं है। पूरे हम Jharkhand की बात करें और राज्य के हर जिलों की बात करेंगे तो तस्वीर अच्छी नहीं आ रही है। और जिस तरह से संक्रमण का का गति बढ़ गया है, वैसे में हम जरूर कह सकते हैं कि हॉस्पिटलों में जो है मरीजों की संख्या बढ़ने से दबाव भी बढ़ा है। तो मुख्यमंत्री भी यही सोच रहे होंगे कि कैसे हम वस्तु स्थिति से को नियंत्रण में करें और कैसे जो Corona का जो चेन है उसको कैसे ब्रेक किया जाए।
जी।
तो ये एक महत्वपूर्ण बैठक है। लेकिन इसमें एक एक बात ये भी है दीपक कि यदि पूर्ण लॉकडाउन होता है तो उसके पहले सरकार को भी अपनी तैयारी करनी पड़ती है।
हम्म हम्म।
तो अब देखिए मिनी लॉकडाउन होगा या फिर जो नियम अभी है उस पर और कुछ कड़े नियम लागू हो सकते हैं। लेकिन इतना तो तय है कि फैसले का दिन है और इस फैसले के दिन में कई बड़े निर्णय आ सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से संक्रमण बढ़ रहा है Ranchi में कल
बिल्कुल अंजनी, हम पूरी तरह से अवगत है। पिछली बार भी जब केंद्र सरकार ने लॉकडाउन लगाया था तो वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने ही कहा था कि लॉकडाउन से काफी नुकसान हुआ है, जान बचाने के चक्कर में आजीविका का नुकसान हुआ है और पूरी व्यवस्था तहस नहस हो गई थी। रामेश्वर उरांव इस बार भी कह रहे हैं कि लॉकडाउन समस्या का समाधान नहीं है, तो उनकी राय तो स्पष्ट है, यानी कि कांग्रेस की राय स्पष्ट है कि लॉकडाउन समस्या का समाधान नहीं है। लेकिन जो स्थिति बन रही है, सुबह हम दर्शकों से भी फोन के माध्यम से जुड़े थे तो मिलीजुली प्रतिक्रिया आ रही थी। कई दर्शक ये चाह रहे थे कि लॉकडाउन ही एकमात्र उपाय है, तो कई दर्शक ये भी कह रहे थे कि फिर आजीविका पर जो आफत आएगी उससे सरकार कैसे निपटेगी। तो हर बिंदु पर विचार विमर्श किया जाएगा बैठक में।
देखिए सभी बिंदुओं पे बातचीत होगी और हमारे साथ राजेश जी जुड़ गए हैं क्योंकि महत्वपूर्ण बैठक है, राजेश जी से ही जानते हैं। और राजेश जी ये बोलिए, अभी वित्त मंत्री भी पहुंचे हैं, स्वास्थ्य मंत्री भी पहुंचे हैं, क्या बातचीत हो रही होगी, क्या निर्णय हो सकता है?
देखिए, हमारे जो सूत्र बता रहे हैं वो अंदर में ये बात रही, कल चूंकि सर्वदलीय बैठक हुई थी तो जो राज्य में जितने भी राजनीतिक दल हैं उनके विचार आ गए।
कई लोग हैं कि फुल लॉकडाउन के पक्ष में नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं कि लॉकडाउन की आवश्यकता है, जैसे सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा ही कह रहा है कि पूरी तरह से पंद्रह दिन का लॉकडाउन हो। अब बीजेपी का कहना है कि सरकार जो भी निर्णय लेगी उसके साथ वो है। फिर वामपंथी दलों का कहना है, यहाँ तक कि राम रामेश्वर उरांव का भी कहना है कि लॉकडाउन कोई समस्या का समाधान नहीं है क्योंकि आर्थिक गतिविधियां रुक जाती है। तो ऐसे में जो मतांतर है खास करके घटक दलों में, जो सरकार में सहयोगी दल हैं, उनके बीच एक यूनानिमस डिसीजन क्या हो, क्योंकि निर्णय तो सरकार को लेना है, सरकार के जो दल हैं वही लेंगे, और क्योंकि उसके प्रोस कॉन्स यानी नफा नुकसान क्या होगा इस पर चर्चा हो रही है। मुख्यमंत्री सभी पहलुओं पर, चूंकि स्वास्थ्य मंत्री भी आए हैं, स्वास्थ्य मंत्री बताएंगे कि क्या परिस्थितियां हैं, फिर अधिकारियों से जो फीडबैक है कि कौन सा उपाय कारगर होगा। ये तो सही बात है कि जो चेन है उसको तोड़ने की जरूरत है, ये पूरे यूनिवर्सल ये एक्सेप्टेड फॉर्मूला है कि कहीं भी ये चेन अगर हम तोड़ देंगे, हम आपसे अलग हो जाएंगे, तो ये ब्रेक यहीं पर हो जाएगा। तो इसके लिए कौन सा उपाय होगा, कई एक राज्यों ने अलग अलग प्रयोग किए हैं, तो संभव है कि वो प्रयोग हो, चाहे दिल्ली हो, महाराष्ट्र हो, चंडीगढ़ में भी किया गया, पंजाब भी कर रहा है, फिर आप देखिए कि गुजरात में भी है, फिर छत्तीसगढ़ में लॉकडाउन लगा है, तो वही विचार हो रहा है। अब सभी की राय ले ली जाएगी। चूंकि
राजेश जी, एक सवाल है कि यदि पूर्ण लॉकडाउन होता है तो क्या सरकार उसके पहले कुछ अपना तैयारी करेगी? क्या अचानक लॉकडाउन तो नहीं हो सकता पूर्ण रूप से? क्या तैयारी करनी पड़ेगी?
देख, तैयारी तो काफ़ी करनी पड़ेगी, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि जो अनऑर्गेनाइज क्षेत्र है, असंगठित क्षेत्र में जो काम करने वाले लोग हैं, जो रेहड़ी वाले हैं, जो रेजा मजदूर हैं, उन उनके समक्ष जो है भोजन की समस्या उत्पन्न होगी, जो कि रोज कमाने खाने वाले हैं, वैसे लोगों के लिए सरकार, जैसे कि पहला हम पहले हमने देखा है कि दीदी किचन की शुरुआत हुई और बना बनाया भोजन जो है लोगों तक पहुँचाया जाता था, तो ये एक तरीका है। कल मैंने ये बात पर चर्चा भी की थी कि यहाँ पर ऐसी व्यवस्था सरकार को पहले करनी चाहिए, क्योंकि लॉकडाउन या मिनी लॉकडाउन कमोबेश स्थिति वही है। अभी देखिए सेल्फ लॉकडाउन की स्थिति आ गई है, लोग अपने संस्थान बंद कर रहे हैं, लोग घरों में दुबक रहे हैं, लेकिन जो रोज कमाने खाने वाले लोग हैं वो विवश हैं, वो बाहर जाएंगे ही, उन्हें चूंकि रोज कमाना है, खाना है, इसलिए वो बाहर निकलेंगे ही। उनके उनकी चिंता मेनली करनी होगी कि उन्हें कैसे भोजन मिले, वो भूखे ना सोए, ये सरकार की प्रमुख चिंता है।
स्वास्थ्य मंत्री भी अंदर हैं, तो स्वास्थ्य मेडिकल में और क्या होना चाहिए, क्या इन मुद्दों पे भी बातचीत हो रही होगी, क्या डेवलपमेंट है?
नहीं, देखिए स्वास्थ्य विषय में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है वो बात पहले हो चुकी है। परसों ही अधिकारियों के साथ जो बैठक हुई थी उस पर, परसों नहीं नर्सों की बात मैं कर रहा हूँ, उसके बाद मुख्यमंत्री ने प्रेस को ब्रीफ भी किया था, तो उसमें चर्चा हो गई है कि हम लोग क्या कर रहे हैं। और सरकार जो अपने स्तर से केंद्र सरकार से बहुत कुछ मांग रही है। जैसे कि आप देखिए पैरामिलिट्री फोर्सेस में जो डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल हैं, उनके, उनको, उनकी सेवा लेने के लिए लिखा गया है प्रधानमंत्री को। इसके अलावा जो भी आधारभूत संरचना है, कोल इंडिया के हॉस्पिटल्स हैं, उनके सहयोग की जरूरत है, मिलिट्री हॉस्पिटल्स हैं, उसके डॉक्टर है, पैरामेडिकल, उनके सहयोग की जरूरत है। इसके लिए प्रधानमंत्री को पत्र लिखा गया और हम, मुझे लगता है कि केंद्र सरकार इसकी अनुमति देगी भी, और चूंकि बीजेपी के नेता लोग ये पहल भी कर रहे हैं, तो ये, ये पूरी तरह से लॉकडाउन, हाँ
तो ये ये मान के चले राजेश जी की आज जो है आज जो है फैसले का दिन है।
बिल्कुल, आज बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है और फैसला लिया जा सकता है कि क्या करना है, किस फॉर्मेट में जाना है, लॉकडाउन का कौन सा फॉर्मेट होगा, ये आज निर्णय लेने का दिन है और संभवतः ये कल से इम्प्लीमेंट भी होगा।
तो देखिए दीपक, राजेश जी भी जो है लगातार रामेश्वर उरांव से बातचीत करते रहे हैं और जो वस्तु स्थिति है शहरों का, कई जगहों में घूम कर पहुंचे हैं और स्थिति अभी सड़कों में एक तरह का सन्नाटा जरूर है, लोग जरूर भय में हैं और सिर्फ सड़कों पे जो है एम्बुलेंस की आवाज़ आती है, वो आवाज़ भी जो है लोगों को डरा देती है। तो हमें लगता है कि ये फैसले की घड़ी है और कुछ भी फैसला जो है आज जरूर आएगा। दीपक,
यानी कि अंजनी, अगर कहें कि पूरे राज्य में सरकार लॉकडाउन नहीं लगाने का भी फैसला लेती है तो एक विकल्प है कि जिन जिलों में संक्रमण काफी तेजी से बढ़ रहा है उन जिलों को लॉकडाउन कर दिया जाए, उन जिलों की सीमाओं को सील कर दिया जाए, यह भी एक संभावना है।
देखिए ये हो सकता है। देखिए इसमें महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है। Ranchi की बात करें, जमशेदपुर की बात करें और धनबाद की बात करें, ये जो तीन जिले हैं ये कहीं ना कहीं दूसरे राज्यों से काफ़ी करीब हैं और धनबाद से बंगाल नज़दीक है और जमशेदपुर से भी बंगाल उड़ीसा के रास्ते नज़दीक है और Ranchi में भी जो है अमूमन सब जगह से लोग पहुंचते हैं और ये जो तीन जिले हैं पूरी तरह से हॉट स्पॉट इलाका है। तो ऐसा भी निर्णय हो सकता है कि ये जो तीन जिले हैं उसमें हो सकता है पूर्ण लॉकडाउन हो, बाकी जहां मरीजों की संख्या कम है वहां कुछ अलग व्यवस्थाएं होंगी। राजेश जी से ही बात करते हैं। और राजेश जी ये बताइए, जैसे Ranchi है, धनबाद है, जमशेदपुर है, इन जगहों में मरीजों की संख्या ज़्यादा है और नाइबरिंग जो स्टेट है वो काफ़ी नज़दीक है, क्या ऐसा भी हो सकता है कि इन तीन जहां हॉटस्पॉट इलाका है वहां कोई बड़ा निर्णय हो?
नहीं, ये बिल्कुल आपने सही कहा, बहुत अच्छा विश्लेषण आपने किया कि जो राज्य के हैं Ranchi, धनबाद और जमशेदपुर, ये जिले में चूंकि दूसरे राज्यों से लोग आते हैं। अभी पश्चिम बंगाल में चुनाव हो रहा है, वहाँ की स्थिति देखिए अब बिगड़ने लगी है, वहाँ पर अभी सात आठ हजार प्रतिदिन इन्फेक्टेड मरीज निकल रहे हैं। तो ये चूंकि संक्रमण है, ये कोई क्षेत्र की सीमा रेखा नहीं पहचानता, जहां से जो कोई जाएगा, बंगाल से कोई आएगा संक्रमित होकर तो यहाँ फैलाएगा ही। तो ये चीज़ आपने बहुत सही कहा कि ये तीन, ये बिल्कुल सरकार की नज़र में है कि या पूरे स्टेट में फुल लॉकडाउन हो या फिर पार्शियल लॉकडाउन हो या फिर ये सिलेक्टेड टाउन्स जो हैं जहां पर ज़्यादा मरीजों की संख्या है, जैसे हॉट स्पॉट बना हुआ है, वहां पर क्या करें। चार तरह के मोटे तौर पर विचार हो रहे हैं। एक तो ये है कि फुल लॉकडाउन, एक है मिनी लॉकडाउन, तीसरा है कि जो प्रमुख शहर है जैसे Ranchi, जमशेदपुर, धनबाद है, बोकारो है, इन सब जगहों में को हम कंटेनमेंट एरिया बना लें कि वहाँ पर एकदम कर्फ्यू जैसी स्थिति बनाएं। और चौथा है कि जहाँ जहाँ अगर जैसे Ranchi जैसे जगहों में जहाँ भी मरीज निकलते हैं माइक्रो कंटेनमेंट एरिया बना के उसे सील किया जाए, तो इससे भी काबू पाया जा सकेगा। चूंकि संक्रमण का बाहर नहीं जाएगा तो ये चीज़ें होंगी। और इसी का एक रूप है पार्शियल लॉकडाउन का कि हम सुबह में कुछ देर के लिए बाजार खोलें या शाम में खोलें या कुछ लिमिटेड आवर्स के लिए पाँच छः घंटे के लिए खोलें और लिमिटेड सर्विसेज उपलब्ध हो, जिसके लिए जो कि बहुत आवश्यक है, जैसे दूध है, खाद्यान्न की सामग्री है, ग्रोसरी है, सब्जी है, इन सब चीज़ों की उपलब्धता बनी रहे, इसको लेकर ये व्यवस्था हो सकती है। तो मुझे लगता है कि ये जो अलग अलग महत्वपूर्ण शहर है जो ज़्यादा इन्फेक्टेड है वहाँ के लिए कुछ बड़ा डिसीजन होगा।
तो देखिए राजेश जी ने बहुत अलग अलग।
बिल्कुल, तो देखना दिलचस्प होगा कि सरकार किस तरह से जनजीवन को प्रभावित किए बिना Corona संक्रमण के प्रभाव को रोकने की कोशिश में जुटी हुई है और क्या फैसले लिए जाते हैं। अंजनी, राजेश, नजर बनाए रखें, हम फिर लौटेंगे आपके पास।